प्रोटीशा में अगले साल लोकसभा वधानसभा चुनाब साथ होने हैं बीजेपी यहां जीतने के सुख दुख में शामल होकर चुनाब जीतने की प्लानिंग कर रही है केंद्रिये पेट्रोलियम मंत्री धर्मेंद्र प्रधान बारगण के उस घर में पहुँचे जहां केसान ने जहर खा कर खुदकुशी कर ली धर्मेंदर प्रधान ने पीडिक परिवार को सांत्वना दी और खुदकुशी के लिए राज्य की नवीन पटनायक सरकार को दोशी ठेराया एक संबेदन हिन सरकार, भरष्ट सरकार, अमानेवे सरकार उडिसा में है इनकी प्रती लोगों की काफी आक्रोस हो रहा है अगर यहां अंग नदी इस ब्लॉक में भी गया है, पानी की कोई अभाब नहीं है प्रबंधन की अभाब है, पहुंचाने की अभाब है अगर आज वो पानी इस गाउं की खेतों में आती, तो सायब ख्यमा सागर की जिंदेगी, अमुल्य जिंदेगी नहीं जाती धर्मेंदर प्रधान इन दुनों औरिशा में ही डेरा डाले हुए है, यहां बीजेपुर विधानसभा सीट पर 24 फरवरी को उपचुनाव है बीजेपी इस सीट से जीतने के लिए राद दिन एक किये हुए है औरिशा देश का वो राज्य है जहां बीजेपी कभी सत्ता में नहीं आई अगले साल लोगसभा के साथ यहां विधानसभा चुनाव होने है बीजेपी यहां अपना भविश्य देख रही है इसलिए धर्मिंद प्रधान की नितर्त में पार्टी जबर्दस तरीके से अभियान में जुटी है